जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 12 के Biology का Subjective question answer देखने वाले हैं। इसके पहले भी हमने इस चैप्टर का, यानी पहला चैप्टर का हम लोगों ने ऑब्जेक्टिव देख लिया। यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट पे जाकर देखिए, अलग से आप लोगों का प्लेलिस्ट बना दिया गया है। सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपका यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट सवाल है, आज के इस वीडियो में जो भी हम सवाल को शामिल करेंगे वो सभी इंपॉर्टेंट होगा आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से। यहाँ पे देखिए, सबसे पहला सवाल जो है आपको दिख रहा होगा, जनन क्या है। सवाल आपका इंग्लिश में भी है, सवाल आपका हिंदी में भी है। जो इंग्लिश मीडियम से है वो लोग इंग्लिश मीडियम वाले क्वेश्चन, इंग्लिश वाले क्वेश्चन को ध्यान दीजिएगा, जो हिंदी वाले हैं वो हिंदी में ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, सवाल में आपसे कहा गया है कि जनन क्या है, what is the Reproduction, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कहा जा रहा है कि वह जैविक प्रक्रम, क्या होगा, जैविक प्रक्रम जिसके परिणाम स्वरूप जीव अपने समान संतति उत्पन्न करते हैं उसे जनन कहते हैं, ठीक है। यानी कि जीव जो होता है वो अपने समान संतति को उत्पन्न करेगा। जैसे इंसान है, इंसान का जो, जो इंसान के जो, जो बच्चे होते हैं वो इंसान ही होते हैं, जानवर के जो बच्चे होंगे वो जानवर ही होंगे, है ना। गाय के बच्चे क्या होंगे, गाय बछड़ा यही सब होगा। तो कोई अलग-अलग नहीं हो सकता है, यानी वो अपने समान संतति को उत्पन्न करता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जनन बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर दो में आपसे कहा जा रहा है कि जनन कितने प्रकार के होते हैं। ये भी सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जनन जो होता है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है आपका लैंगिक और दूसरा होता है आपका अलैंगिक जनन, ठीक है। तो लैंगिक में क्या होता है कि ये क्या होता है, एक सेक्सुअल Reproduction होता है, और अलैंगिक क्या होता है, असेक्सुअल Reproduction होता है, ठीक है। तो लैंगिक में जो है आपका मेल फीमेल का होना काफ़ी आवश्यकता हो, ज़रूरी होता है, लेकिन अलैंगिक में ये ज़रूरी नहीं होता है, ठीक है, इसको याद रखना है। आइए अगले सवाल पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन पे। क्वेश्चन नंबर तीन में कहा जा रहा है कि ईस्ट में अलैंगिक जनन किस विधि के द्वारा होता है। ये सवाल आपका एक नंबर के लिए भी पूछा जा सकता है, ऑब्जेक्टिव में भी और आपका Subjective में भी आ सकता है। तो ईस्ट में अलैंगिक जनन मुकुलन विधि के द्वारा होता है, इसको आप लोगों को याद रखना है, इंग्लिश मीडियम वाले यहाँ से लिखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन है आपका, जीवों में जनन क्यों अनिवार्य है। ये सवाल अच्छा है, इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए आप लोग इसको भी देख कर जाइएगा। कह रहा है कि जनन अपने समान संतति उत्पन्न करने की विधि है। जनन क्या है, अपने समान एक संतति उत्पन्न करने की विधि है जो जीवों की प्रजाति को पीढ़ी दर पीढ़ी जीवित रहने योग्य बनाता है। इसी कारणवश जनन अनिवार्य है, ठीक है। यानी आप लोगों को कह रहा है कि जनन क्यों जरूरी होगा, भाई अपना अस्तित्व को बनाए रखने के लिए, अपने अस्तित्व को बचाए रखने के लिए क्या किया जाता है, जनन किया जाता है, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे आते हैं, जनन की कौन सी विधि अधिक उपयुक्त है और क्यों। चलिए यहाँ पे देखिए, जनन की जो लैंगिक विधि है वो अधिक उपयुक्त है, क्योंकि इस विधि के द्वारा जीव अपने समान संतति को उत्पन्न करता है, किंतु संतति में विविधताएं पाई जाती है जो अनुकूलन के लिए आवश्यक होती है, ठीक है। इसको भी याद कर लेना आप लोगों को, अच्छा क्वेश्चन है।
क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहा जा रहा है कि क्लोन किसे कहते हैं। तो अलैंगिक जनन के द्वारा उत्पन्न संतति जो अकार्य तथा अनुवांशिक रूप से अपने जनक के समान होते हैं क्लोन कहलाते हैं। ठीक है, यानी एक होता है लैंगिक जनन, एक होता है अलैंगिक जनन। लेकिन अलैंगिक जनन के द्वारा भी जो संतति उत्पन्न होती है उस हूबहू अगर उसी की तरह हो जाए तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, क्लोन बोलेंगे। ठीक है, आइए नेक्स्ट आते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे कहा जा रहा है कि बताइए कि लैंगिक जनन किसे कहते हैं, what is the sexual reproduction. कहा जा रहा है कि वह जनन जिसके अंतर्गत एक सदृश जीव अथवा विपरीत लिंग वाले भिन्न जीव द्वारा नर तथा मादा युग्मक का निर्माण होता है एवं नर तथा मादा युग्मक के संलयन के फलस्वरूप युग्मनज, जिसको हम लोग जायगोट कहते हैं अंग्रेजी में, का निर्माण होता है, उसे लैंगिक जनन कहते हैं। ठीक है, सिंपल सी बात है कि लैंगिक जनन, लैंगिक में ही देखिए यहाँ पे लैंगिक से ही लिंग बनता है और लिंग जो होता है वो दो प्रकार के होते हैं। ठीक है, एक होता है पुरुष, एक होता है मादा। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग को समझ में ही आ गया कि दोनों अलग-अलग होना ज़रूरी है। ठीक है, तो विपरीत लिंग, इसलिए यहाँ पर देखिए कहा गया है कि वह जनन जिसके अंतर्गत एक सदृश जीव का मतलब होता है जो दिखाई देने वाला जीव, जैसे कि इंसान होते हैं, पशुओं में भी मेल फीमेल वाला और ये होता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए अथवा विपरीत लिंग होना चाहिए। ठीक है, विपरीत लिंग वाले विभिन्न जीव द्वारा नर तथा मादा, यहाँ पे देखिए लिख दिया गया नर तथा मादा यानी कि मेल और फीमेल, युग्मक का निर्माण होता है एवं नर तथा मादा युग्मक के संलयन के फलस्वरूप यानी उसके मिलने के फलस्वरूप एक युग्मनज यानी जायगोट का निर्माण होता है, उसे लैंगिक जनन कहते हैं। ये भी सवाल काफ़ी अच्छा था, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट सवाल है हमारा कि कायिक प्रवर्धन क्या है। ये भी सवाल अच्छा है, देख लीजिएगा, परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो पादपों में कार्य के भाग, काय के भाग, कायिक नहीं है, कार्य है, काय, काय के भाग जैसे जड़, तना अथवा पत्ते नई संतति उत्पन्न करने में सक्षम होते हैं। संतति उत्पन्न करने की इस विधि को कायिक प्रवर्धन कहा जाता है। ये भी सवाल अच्छा है, देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं नाइन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपसे कहा जा रहा है कि कायिक प्रवर्धन, कायिक प्रवर्ध, ठीक है, किसे कहते हैं, उदाहरण आपको देना है। तो पादप काय की वे सभी संरचनाएं जो नई संतति को उत्पन्न करने का सामर्थ्य रखती है कायिक प्रवर्ध कहलाती है। उदाहरण के फलस्वरूप ऊपरी भूस्तरीय, प्रकंद, शकरकंद, बल्ब इत्यादि। क्वेश्चन नंबर अगर दस की बात करें तो क्वेश्चन नंबर दस में आपसे कहा गया है कि लैंगिक जनन की प्रक्रिया में किस विभाजन के द्वारा युग्मकों का निर्माण होता है। तो लैंगिक जनन की प्रक्रिया में अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा युग्मकों का निर्माण होता है। इसको भी आप लोग याद कर लीजिएगा। तो आशा करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.